हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल चाल। तो जी आपकी C S executive module one का subject setting up of business entities and closure की सब्जेक्ट की फर्स्ट क्लास, एक इंट्रोडक्टरी क्लास लेने जा रहा हूँ। फर्स्ट चैप्टर को आज हम स्टार्ट करेंगे। जैसे मैंने लास्ट क्लास में आपको कंपनी लॉ की जब फर्स्ट क्लास दी थी तो उसमें बताया था कि सेटिंग अप ऑफ बिजनेस और company law almost 50% setting up company law का ही पार्ट है। एक्चुअली में जब पुराना सिलेबस था, आज से चार साल पहले, तीन साल पहले, तो उस टाइम पर कंपनी लॉ का एग्जीक्यूटिव में एक ही सब्जेक्ट होता था। इंस्टीट्यूट ने उसको बाद में चेंज करके दो पार्ट में डिवाइड कर दिया और कुछ एडिशंस और कर दिए सेकंड सब्जेक्ट में। कंपनी लॉ एक तो है ही है जो आपने कल पढ़ा, हमने स्टार्ट किया था। Second setting of of business, देखो इसके नाम से ही समझो, बिजनेस एंटिटी कैसे सेटअप होंगी, उनका प्रोसीजरल पार्ट, मतलब कंपनी फॉर्म करनी है तो कैसे होगी, sole proprietor, partnership, H U F, N G Os, trust, सब के बारे में बात की जाएगी और उनको बंद करने के बारे में बात की जाएगी। तो इसका कुछ पार्ट आपको ऐसा लगेगा कि थोड़ा बहुत आपने शायद इलेवन ट्वेल्थ या बिजनेस स्टडीज़ में सोल प्रोप्राइटर वगैरह के बारे में तो पढ़ा था। ये सब्जेक्ट आपको अगर इसके नाम से ही आप समझो, सेटिंग अप, किसको सेटअप करना है, ऑफ बिजनेस एंटिटीज सेट करना है एंड क्लोजर, जिसको हम एस बी ई सी भी शॉर्ट में बोल देते हैं या एस यू बी सी भी बोल देते हैं या एस बी ई सी भी बोल देते हैं। बिजनेस एंटिटी को स्टार्ट करना और क्लोज करना, इन दोनों के बारे में ये सब्जेक्ट है। अब बिजनेस एंटिटी तो बहुत ज़्यादा हो सकती हैं। अब अगर हमने मॉड्यूल वन में आपका मैं टैक्स और जनरल लॉ जे आई जी एल जिसको आप बोलते हो, इसको एक साइड कर दूं तो दो सब्जेक्ट हो गए हमारे, कंपनी लॉ जो मेरे पास है आपका, और सेकंड एस बी ई सी मैं अब इसको बोलूँगा setting up of business entities and closure. Tax आपको मालूम ही है, विवेक गाबा सर ले रहे हैं, general law Ankush Bansal sir ले रहे हैं, ये दोनों सब्जेक्ट मेरे पास हैं। अब कंपनी लॉ तो एक्सक्लूसिव बात करता है सिर्फ the companies act, एक्सक्लूसिवली कंपनी एक्ट के बारे में बात करेगा, बट सेटिंग अप में कंपनी एक्ट तो है ही है, सी ए 2013 में अब लिखूँगा कंपनी लॉ को, प्लस इसके साथ other entities, laws relating to other entities भी आ जाएगा, laws relating to other entities. For example आपको sole proprietor, HUF, partnership firm, society, trust, NPO, section 8 company आपने थोड़ा बहुत पढ़ा होगा, और ऑब्वियसली कंपनी तो है ही है। तो ये सब्जेक्ट अब आपको समझ आएगा कि ये सिर्फ कंपनी के बारे में बात नहीं कर रहा, अदर बिजनेस एंटिटी या कह दो कि ऑल बिजनेस एंटिटी को रजिस्टर्ड कैसे करना है, स्टार्ट कैसे करना है और क्लोज बंद करने का कैसे होगा। क्लोज को जब आप कंपनी लॉ में पढ़ते हो तो एक वर्ड आपने पढ़ा होगा वाइंडिंग अप। कंपनी लॉ में क्लोज वर्ड यूज नहीं होता, वहां पर वाइंडिंग अप यूज हो जाता है अगर कंपनी है तो। और स्टार्ट करना है तो उसकी रजिस्ट्रेशन, प्रोसीजरल, सेटिंग अप। तो अब अगर मैं यहाँ पर कहूँ कि जो हम ये एस बी ई सी सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं इसमें हम दो पार्ट कर देंगे, setting up of business, business start कैसे करना नहीं, बिजनेस एंटिटी को कैसे सेट करना है, बिजनेस एंटिटी की रजिस्ट्रेशन कैसे करानी है। बिजनेस तो हमने करना है, प्लांट, मशीनरी, बिल्डिंग जो भी करना है वो हमारा काम है, क्या गुड्स मैन्युफैक्चर करनी है, बट उससे रिलेटेड प्लस इसके लाइसेंसेस, रजिस्ट्रेशन और other procedures in regard to registration, ये आ जाएंगे हमारे पास सेटिंग अप में। फिर हम पढ़ रहे हैं क्लोजर। क्लोजर भी किसका होगा? ऑफ बिजनेस एंटिटी। तो इसमें आप पढ़ोगे कि आप जब करोगे तो कैंसिलेशन होंगे ऑफ रजिस्ट्रेशन जो हमने कराया, कंपनी है तो क्या हो जाएगा, वाइंडिंग अप हो जाएगा। ये पार्ट डिवाइड हो जाएगा दो तरफ। साथ में इनके साथ अदर लॉज, जो अदर अटैच्ड लॉज या एप्लीकेबल लॉज भी आ जाते हैं। अदर एप्लीकेबल लॉज क्या होंगे? For example labour laws. Labour laws क्यों आ जाएंगे? क्योंकि जब भी हम बिजनेस करेंगे तो एम्प्लॉइज रखेंगे, तो लेबर लॉज भी यहां पर एप्लीकेबल होंगे। उसके बाद कुछ हमारे जैसे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, आईपीआर जिसको बोलते हैं, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट से रिलेटेड लॉस, ये भी आ जाएंगे। और इस तरह से और भी। अब मान लो आपने कोई फार्मास्यूटिकल्स की फैक्ट्री लगाई, दवाई बनाने की, तो ड्रग डिपार्टमेंट आ जाएगा, मेडिसिन डिपार्टमेंट आ जाएगा। आपने होटल खोला तो फूड डिपार्टमेंट आ जाएगा, एफएसएसआई आएगा। आप देखते हो ना खाने पीने की चीज़ों पे एफएसएसआई लगा होता है। साथ में आप देखो आपको इन जीएसटी लेना है, पैन नंबर लेना है, टेन नंबर लेना है, इसके बारे में भी बात की जाएगी यहाँ पर। तो यहाँ आप कंपनी लॉ में तो पढ़ोगे व्हाट इज कंपनी और कंपनी की कंप्लायंस क्या है लॉ की, और इस सब्जेक्ट में आप पढ़ोगे कि आपको बिजनेस सेट करना है तो क्या-क्या रजिस्ट्रेशन, क्या-क्या लाइसेंस लेनी है। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई एक सोल प्रोपराइटर है, मान लो हम विवेक सर का एग्जाम्पल लें, मैं अपना एग्जाम्पल लूं, हमने बिजनेस स्टार्ट किया तो सोल प्रोपराइटर है विवेक गाबा सर, या मैं हूं, या हम दोनों मिल गए तो हम किस फॉर्म में आ जाएंगे? पार्टनरशिप फॉर्म आ जाएगी हमारी। नंबर वन, अगर हम दो मिल जाएं तो पार्टनरशिप फॉर्म आ जाएगी, या इसका दूसरा नाम होता है लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप, एलएलपी भी हो जाएगी। तो हम यहाँ पर दो लोग हो गए, हो सकता है उसके साथ हमारे साथ अंकुश बंसल सर भी आ गए, हमारे साथ अमित सर भी आ गए, तो ये इस तरह से चेन बढ़ती चली जाएगी जब एक से ज़्यादा है। तो जब भी हम बिजनेस स्टार्ट करेंगे तो हमारी रिक्वायरमेंट क्या होंगी, हमें कुछ रजिस्ट्रेशंस करानी होंगी क्या नहीं करानी होंगी, कुछ लाइसेंस लेने होंगे या नहीं लेने होंगे। तो हम सोल प्रोप्राइटर हैं तो according to sole proprietor law चलेगा। रजिस्ट्रेशन होएगी ऑफ एंटिटी की, प्लस रजिस्ट्रेशन होएगी अदर्स। अदर्स में मान लो पैन नंबर के बिना कोई बिजनेस नहीं हो सकता। जीएसटी नंबर अगर हमारी एक टर्नओवर एक लिमिट से ज़्यादा आ रही है तो जीएसटी रजिस्ट्रेशन भी करानी जरूरी हो जाएगी। एम्प्लॉइज रखे हुए हैं तो टेन टैक्स डिडक्शन के लिए हमारे पास आ जाएगा, टीडीएस जिसको आप बोलते हो उसको काटने के लिए आ जाएगा। अब मान लो कि हमने एजुकेशन इंस्टीट्यूट खोला तो हो सकता है एजुकेशन डिपार्टमेंट से रजिस्ट्रेशन हो जाए, हमें एमसीडी म्यूनिसिपल वहाँ पर एमसीडी से हो जाए, हमारी म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन से। जिस भी हम स्टेट में हैं उस स्टेट के और लॉज भी हो सकते हैं। और ऐसे ही मान लो कि हमने कंपनी बना ली, suppose VG study hub private limited बनाई हमने, या हमने VG STUDY HUB LIMITED बनाई, तो पब्लिक कंपनी बनेगी तो हम कंपनी एक्ट में जाएंगे, कंपनी एक्ट की प्रोसीजरल पार्ट होगा, प्लस ये तो हर हाल में सब जगह होगा ही होगा। अगर हमारी टर्नओवर एक्सीड कर रही है जीएसटी आ जाएगी, एम्प्लॉइज अगर टीडीएस काटेंगे हम, टीडीएस एप्लीकेबल हो जाएगा। तो जो जो लॉ एप्लीकेबल होंगे। अब अगर हम एजुकेशन डिपार्टमेंट, एजुकेशन का बिजनेस कर रहे हैं तो हमने एजुकेशन से रिलेटेड लॉज देखने हैं। अब मान लो हमने, हमने सोचा कि हम होटल बिजनेस करते हैं, तो होटल के लिए हमें फूड एडल्ट्रेशन डिपार्टमेंट से रजिस्ट्रेशन लेनी पड़ेगी। अगर हम पैकेज फूड बेच रहे हैं तो एफएसएसआई आएगी। आप देखते हो कोई भी बिस्किट या कोई भी पैकेज फूड आता है तो एफएसएसआई आपने सुना होगा, नाम रजिस्ट्रेशन का लिखा होता है। <coughs> ऐसे ही आपने मेडिकल का काम करना है तो मेडिसिन डिपार्टमेंट आ जाएगा। सेल करनी है तो ट्रेडर्स के लिए जो लॉ एप्लीकेबल है वो आ जाएंगे। मैन्युफैक्चरिंग करनी है तो मैन्युफैक्चरिंग के लॉ आ जाएंगे। और सोचो ऐसे किस तरह के बिजनेस हो सकते हैं जिनमें लाइसेंसेस की जरूरत हो सकती है। जैसे हम केमिकल्स का काम कर रहे हैं तो केमिकल्स की से रिलेटेड हमारे जो एप्लीकेबल लॉज होंगे वो आ जाएंगे। टेलीकॉम का कर रहे हैं तो टेलीकॉम से रिलेटेड लॉज आ जाएंगे। तो इस तरह के डिपार्टमेंट्स की भी हमें लाइसेंस लेनी पड़ेगी। प्लस हमें लेबर लॉज में तो जाना ही पड़ेगा। लेबर लॉज जब हम बिना एम्प्लॉय के तो कोई काम नहीं हो सकता, तो gratuity, provident fund, bonus act आपने थोड़े बहुत पढ़े होंगे तो वो भी एप्लीकेबल हो जाते हैं, हमें उनके साथ भी रजिस्ट्रेशन करनी पड़ेगी। तो आप जो इस सब्जेक्ट में पढ़ोगे वो सारा इसके बारे में पढ़ोगे। इनका सेटअप कैसे करेंगे, इनकी रजिस्ट्रेशंस कैसे होंगी और इनको क्लोज कैसे करेंगे। This is your subject, setting up of business entities and its closure. तो जब हम कंपनी के पार्ट पर आएंगे तो ऑब्वियसली कंपनी लॉ से रिलेटेड पार्ट आएगा कि कंपनी इनकॉर्पोरेट कैसे होएगी। तो जो हमने कंपनी लॉ का सब्जेक्ट पढ़ेंगे तो उसमें कंपनी इनकॉर्पोरेशन नहीं पढ़ेंगे, टाइप्स ऑफ कंपनी नहीं पढ़ेंगे।
आपने ईटी या फाउंडेशन में पढ़ा होगा, private company, public company, holding subsidiary, small company, dormant company, in various types of companies आप पढ़कर आए हो। अब आपको वो कंपनी लॉ में नहीं मिलेंगी, वो यहाँ पर आएंगी टाइप्स ऑफ कंपनी, क्योंकि हमें चूज करना है। जब हम बिजनेस स्टार्ट करेंगे तो हमें प्राइवेट कंपनी चूज करनी है या पब्लिक कंपनी चूज करनी है, ये डिसाइड हम करेंगे। फिर उसका आगे का रजिस्ट्रेशन पार्ट, बाकी अदर पार्ट। अब अगर हमने कंपनी बना ली, शेयर कैपिटल कैसे इशू होगी, डायरेक्टर्स कैसे अपॉइंट होंगे, जनरल मीटिंग्स कैसे होंगी, अकाउंट ऑडिट्स कैसे होंगे, वो सारा कंपनी लॉ में ही हम पढ़ेंगे। यहाँ पर हम सिर्फ स्पेसिफिकली पढ़ेंगे कि कंपनी रजिस्टर्ड कैसे हो रही है और बंद कैसे हो रही है। साथ में इसके साथ अदर फॉर्म आ जाती हैं, सेक्शन 8 कंपनी भी यहाँ पर आएगी। सेक्शन 8 कंपनी को आप एनपीओ भी बोलते हो, सोसाइटी एक्ट भी आ जाएगा, ट्रस्ट भी आप पढ़ोगे, ट्रस्ट एक्ट भी पढ़ोगे। तो आज मैं इन्हीं सबका इंट्रोडक्शन लेके चलूंगा कि इन एंटिटीज में फर्क क्या है। सबसे ज्यादा बच्चों को इनमें कंफ्यूजन होता है कि ये क्या कर रही हैं, कंपनी, पार्टनरशिप, सोल प्रोपाइटर तो पढ़ते आ रहे हैं हम। अब मैं आपको एक बार सिलेबस दिखा देता हूं कि हमारा सिलेबस क्या है जो हमें पढ़ना और इंस्टीट्यूट ने इसको कैसे डिवाइड किया हुआ है। देखो, पार्ट ए है हमारा एक, this is part A, part A नजर आ रहा होगा आपको, और ये आपका पार्ट बी है। तो पार्ट बी में मैं कलर और लेता हूं, ये देखो ये पार्ट बी है हमारा। पार्ट ए 40 मार्क्स का है, पार्ट बी 35 मार्क्स का है और एक पार्ट सी है 25 मार्क्स का। तीन पार्ट में डिवाइडेड है। पार्ट ए में क्या एस्पेक्ट है, बिजनेस सेटअप कैसे होगा। पार्ट बी में उसके रिलेटेड रजिस्ट्रेशन और लाइसेंस क्या है। मान लो हमने पार्टनरशिप बनाई तो पार्टनरशिप डीड को रजिस्टर कराना कंपलसरी नहीं है, और अगर हमने करवाना है तो हमें कोर्ट जाना पड़ेगा। हमने पार्टनरशिप डीड रजिस्टर तो करा ली, अब जो हम बिजनेस करेंगे तो उस बिजनेस के लिए भी लाइसेंस लेने होंगे। आपने देखा होगा कि आप कई बार उधर जाते हो, केमिस्ट शॉप पर जाते हो, तो केमिस्ट शॉप <coughs> स्टैब्लिश करने के लिए एमसीडी या म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन जो भी जिस सिटी की है उससे लाइसेंस लेना होता है। प्लस आपने देखा वहां पर एक सर्टिफिकेट लिखा होता है हर केमिस्ट शॉप पर कि उस केमिस्ट शॉप आप बिना सर्टिफिकेट लिए आप दवाइयां नहीं बेच सकते, क्योंकि वो एक खतरनाक काम है। अगर आपने किराने की दुकान खोली राशन पानी की, तो आप सिर्फ एमसीडी से या अपने म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन से रजिस्टर्ड हो जाओगे, या शॉप एंड एस्टेब्लिशमेंट एक्ट आ जाता है, आप वहां पर रजिस्टर्ड हो जाओगे। तो ग्रोसरी शॉप में तो ऐसा कुछ नहीं है, बट अगर आपको दवाइयां बेचनी है तो आपको शॉप एंड एस्टेब्लिशमेंट एक्ट तो एप्लीकेबल होगा ही होगा। साथ में आपको वो बी फार्मा डी फार्मा के कोर्स सुने होंगे आपने, दवाई बनानी और बेचने के लिए अलग से लाइसेंस लेना पड़ता है, आपको अलग से क्वालिफिकेशन चाहिए।
ऐसे ही आप कोई ऐसा केमिकल बेच रहे हो तो उस केमिकल की प्रिस्क्राइब हो सकता है कि आपको लाइसेंस लेना पड़े। तो ये रजिस्ट्रेशन एंड लाइसेंसेस यहाँ पर आएँगे सारे। थर्ड आएगा, इन कंपनी अगर बंद हो रही है तो किस कारण से होगी, इंसॉल्वेंट हो गई या हम खुद बंद कर रहे हैं, या कोई भी बिजनेस इंसॉल्वेंट हो गया तो उसके लिए यहाँ पर लॉ आ जाएगा। अब एक बार चैप्टर देखते हैं। देखो सेटिंग अप से रिलेटेड क्या-क्या है। सेटिंग अप से रिलेटेड हमारे पास लॉ आ रहा है। सबसे पहले हम चूज करेंगे कि हमें बिजनेस एंटिटी कौन सी रखनी है, सोल प्रोपाइटर रखनी है, पार्टनरशिप में जाना है। तो ये किस पे डिपेंड करेगा, हमारी कैपिटल रिक्वायरमेंट, हमारे बिजनेस को संभालने की एबिलिटी, रिस्क टेकिंग कैपेसिटी, इन एस्पेक्ट्स को हम पढ़ेंगे कि हम कौन सी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन को चूज करें, सोल प्रोपाइटर करें, पार्टनरशिप करें। फिर आ जाएगा कंपनी की फॉर्म में जा रहे हैं तो कौन सी कंपनी चूज करें, one person company, private company, public company, उसको स्मॉल कंपनी में रखना है या कि नहीं, हमें आगे सब्सिडरीज बनानी है या नहीं, गवर्नमेंट कंपनी, इन्वेस्टमेंट कंपनी, इस तरह की वेरियस टाइप्स ऑफ कंपनीज के टैग आ जाते हैं। फिर जब कंपनी बनेगी, अब देखो यहाँ पर सारा कंपनी लॉ चल रहा है, कंपनी बनेगी तो चार्टर डॉक्यूमेंट, एमओए आपने पढ़ा था, एओए पढ़ा था, वो साथ में आएगा। Legal state of, of registered company, registered company हो गई तो उसका लीगल स्टेटस आएगा। क्या लीगल स्टेटस होता है, सेपरेट एंटिटी कहलाई जाती है। सेक्शन 9 कंपनी लॉ का कहता है कि सेपरेट एंटिटी कंपनी कब होती है, जब वो रजिस्टर्ड हो जाएगी, उससे पहले नहीं हुई। फॉर्मेशन ऑफ एलएलपी, आपने यहाँ पर पढ़ा, एलएलपी पर पूरा चैप्टर दिया हुआ है। एलएलपी एक तरह से पार्टनरशिप और कंपनी के बीच की फॉर्म है। फिर डिफरेंट फॉर्म <coughs> उनका रजिस्ट्रेशन, यहाँ पर तो हमने सोल प्रोपाइटर पार्टनरशिप चूज कैसे करनी है, या यहाँ पर हमने कंपनी लॉ बता रहा है कि कंपनी कैसे फॉर्म होगी, और यहाँ पर बता रहा है अदर फॉर्म ऑफ बिजनेस कैसे सेट होंगे। यहाँ देख रहे हो ना, types of company and formation भी आ रहा है। फिर सेवंथ में आ रहा है सेक्शन 8 कंपनी, ट्रस्ट, एनजीओज कैसे रजिस्टर्ड होंगे। तो आज हम इन्हीं को पहले समझेंगे कि वेरियस टाइप्स ऑफ एंटिटीज क्या-क्या हैं। फिर फाइनेंशियल सर्विस ऑर्गेनाइजेशन, आपने सुना है bank, non banking finance company, housing finance company, ये नाम सुने होंगे आपने, Muthoot finance non banking finance company है, बजाज फाइनेंस, एटकॉर्ट, एस्कॉर्ट फाइनेंस, ये बैंक्स नहीं है। और अगर बैंक बनना है तो कहाँ जाना पड़ेगा, आरबीआई। एनबीएफसी को भी आरबीआई रेगुलेट करता है। हाउसिंग फाइनेंस कंपनी का अलग से रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी बनी हुई है, हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज का बोर्ड अलग से बना हुआ है। हाउसिंग फाइनेंस कंपनी आपने एलआईसी हाउसिंग सुना होगा, पीएनबी हाउसिंग सुना होगा, दीवान हाउसिंग जो अभी पीछे नुकसान हो गया, डूब गया, इंडिया बुल हाउसिंग, ये नाम है अलग-अलग जो हाउसिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को लाइसेंस दे, फाइनेंसिंग कर रहे हैं। तो यहाँ पर अब आपको क्यों पढ़ाया जा रहा है, आपने ये समझना है कि आपको इसलिए पढ़ाया जा रहा है कि आपकी जॉब इन जगहों पे लगेगी। क्या आपकी जॉब बैंक में नहीं लगेगी? हर बैंक में कंपनी सेक्रेटरी है।
बैंक लिस्टेड कंपनियां हैं, उनके स्टॉक एक्सचेंज में शेयर्स डील हो रहे हैं तो वो लिस्टेड कंपनीज हैं, आपकी वहां पर जॉब रिक्वायरमेंट है। अब अगर कोई भी company ten crore paid up capital वाली हो गई तो वहां कंपनी सेक्रेटरी रखना जरूरी है। ऐसे ही मुथूट फाइनेंस, मैंने आपको कल कंपनी लॉ में भी डिस्कस किया था, वहां पर भी मुथूट फाइनेंस आएगा कि जो वो लोन दे रहा है तो उसको वहां पर कंपनी सेक्रेटरी रखना पड़ेगा क्योंकि लिस्टेड कंपनी है वो। Housing finance, PNB finance, housing finance, L L, L I C, ये सब इस कैटेगरी की कंपनीज आएंगी। फिर आपने एक नाम सुना होगा, आजकल स्टार्टअप्स बहुत बड़ी बात हो रही है। स्टार्टअप की रजिस्ट्रेशन प्राइवेट कंपनी की फॉर्म में होती है, पब्लिक कंपनी की फॉर्म में नहीं होती। तो स्टार्टअप पर पूरा चैप्टर है और उसकी रजिस्ट्रेशन कैसे, क्योंकि इंडिया में आजकल बहुत बड़ा बूम आया हुआ है स्टार्टअप्स का। अभी कल ही मेरे एक स्टूडेंट का फ़ोन आया, he is qualified company secretary, अभी उसने लास्ट ईयर सीएस किया है और उसके मार्क्स भी आयुष के नाम से आप देखोगे एटी, एटी प्लस मार्क्स थे उसके इंडस्ट्रियल और लेबर लॉज में। तो कल उसका फ़ोन आया कि वो ट्रेनिंग कर रहा है अभी, तो वो ट्रेनिंग कर रहा है तो वो जिस फर्म में ट्रेनिंग कर रहा है वो उसको डिपार्टमेंट मिला है स्टार्टअप रजिस्ट्रेशन, और कह रहा है इतना फ्लो आ रहा है स्टार्टअप्स का इंडिया में। आप देख रहे हो आजकल स्टॉक मार्केट कितनी हाई जा रही है, ऑल टाइम हाई पे है, इवन कोरोना चल रहा है, लॉकडाउन चल रहा है, स्टिल मार्केट अपनी स्टॉक मार्केट गोइंग अप जा रही है, क्योंकि मार्केट हमेशा फ्यूचर देखती है स्टॉक मार्केट। तो स्टार्टअप क्या है कि हर बिजनेसमैन एंटिसिपेट कर रहा है कि आने वाला time Indian economy, Indian business के लिए बहुत ब्राइट है आने वाला टाइम। अगले मतलब ये मान के चलो कि पंद्रह, बीस, पच्चीस साल में इतनी इंडिया में ग्रोथ के चांसेस हैं, तो हर बिजनेसमैन यहाँ पर पैसा लगा रहा है। और जो ये आईआईटी से पढ़े हुए हैं या स्टार्टअप का मतलब होता है जो new brain, new idea, unique technique से काम करना चाह रहे हैं, एंटरप्रेन्योर्स जिनको आप बोलते हो। तो जैसे फ्लिपकार्ट आप एग्जांपल लो, जब फ्लिपकार्ट आया था तो क्या ऑनलाइन शॉपिंग कंसेप्ट थी इंडिया में आज से चार पाँच साल सात साल पहले? ये स्टार्टअप की फॉर्म में आया था। आपने चाय वाला एक देखा होगा, वो स्टार्टअप की फॉर्म में आया था। तो ये कई सारी चीज़ें हैं जो स्टार्टअप की फॉर्म में आई हैं, बाद में बिग कंपनी बनती हैं। स्टार्टअप का मतलब होता है जो न्यू टेक्नोलॉजी, न्यू दिमाग, न्यू आइडिया से आ रहे हैं, तो उनको अलग से रजिस्टर करती है गवर्नमेंट, उनको हेल्प करती है, टैक्सेशन में हेल्प मिलेगी। जब आप कंपनी लॉ में पढ़ोगे तो वहां पर वेरियस एग्जेम्पशंस हैं इन लोगों को, तो इसके बारे में हम पूरा चैप्टर पढ़ेंगे। तो वो स्टूडेंट बता रहा था कि इतनी आजकल काम आ रहा है सर, इवन लॉकडाउन है, वर्क फ्रॉम होम है, तो भी हमारे पास काफ़ी स्टार्टअप का काम मिल रहा है हमें। मतलब स्टार्टअप आ रही है तो प्राइवेट कंपनी की फॉर्म में रजिस्टर्ड हो रही है, और अगर प्राइवेट कंपनी की फॉर्म में रजिस्टर्ड हो रही है, कल को बिग कंपनी बनेगी तो आपकी जॉब अपॉर्चुनिटी आएगी या नहीं आएगी? वहां पर प्राइवेट फंडिंग हो रही है अभी, तो जब वो बड़ी होंगी, दस करोड़ की पेडअप्स को क्रॉस करेंगी, तो आपकी जॉब अपॉर्चुनिटी क्रिएट होगी कि नहीं होगी? तो आपको क्या उसकी नॉलेज नहीं होनी चाहिए? और अगर आप प्रैक्टिसिंग हो तो आपका एडवाइजरी रोल जाएगा उसमें। फिर जॉइंट वेंचर कोलैबोरेशन, आपने वर्ड सुना होगा, दो कंपनियां आपस में मिल के करती हैं।
इंडिया से बाहर बिजनेस सेट करना है, उससे रिलेटेड लॉ भी आपने पढ़ना है। अब आप देखो कितने तरह के चैंपियन बनने वाले हो। आप एक एडवाइज़र बन जाओगे, आपके पास कोई आया, आपका रिश्तेदार आया, फ्रेंड आया, उसने कहा जी, या क्लाइंट आया जी मुझे बिजनेस स्टार्ट करना है, मुझे बिजनेस एंटिटी बताओ, तो आप इस सब्जेक्ट से ये समझ पाओगे कि किस बिजनेस के हिसाब से क्या बिजनेस एंटिटी सूटेबल है, उसको रिस्क कितना लेना है, कितने लोगों से काम करना है, कितनी कैपिटल चाहिए, कितना रिसोर्सेज चाहिए। तो इन चैप्टर्स में आपको इसी चीज़ का सारा पार्ट आएगा और आप इन्हीं की एक्सपर्टीज लेने जा रहे हो। फिर कन्वर्जन ऑफ कंपनी, अब मान लो हमने एलएलपी बना ली या पार्टनरशिप फर्म बना ली, सोल प्रोपाइटर बना ली और हम कंपनी की फॉर्म में आना चाहते हैं, तो कैसे बिजनेस को बंद किए बिना कन्वर्ट करें। अब मान लो मेरी सोल प्रोपाइटर है, पार्टनरशिप फर्म है, अब मैं उसको कंपनी की फॉर्म में लाना चाहता हूँ, तो क्या मैं उसको सारा बंद करूँ और दोबारा रजिस्टर करूँ या उसको कन्वर्ट करूँ? या मैंने प्राइवेट कंपनी बना रखी थी, मैं उसको पब्लिक में कन्वर्ट करना चाहता हूँ, मैं पब्लिक इशू लाना चाहता हूँ, मेरा बिजनेस साइज बड़ा होना चाहता है, तो क्या करूँगा मैं? तो भी मुझे कन्वर्जन की जरूरत पड़ेगी, तो उससे रिलेटेड लॉ सारा यहाँ पर आएगा। ये जब हम बिजनेस की एंटिटी चूज कर लेंगे, फिर अगला पार्ट आएगा लाइसेंस का। अब मैंने सोल प्रोपाइटर बना ली, पार्टनरशिप बना ली, कंपनी बना ली, अब मुझे उस बिजनेस को करने के लिए लाइसेंस क्या चाहिए? मान लो मैंने केमिस्ट शॉप खोली, तो मैं सोल प्रोपाइटर हूँ, मैंने शॉप ली, शॉप के लिए मैंने एमसीडी से शॉप एंड एस्टेब्लिशमेंट एक्ट की रजिस्ट्रेशन करा ली, एमसीडी ने कहा आप शॉप खोल लो, बट अब मेरे को दवाइयाँ बेचने के लिए मेडिकल डिपार्टमेंट जो भी होगा वहाँ पर जाना पड़ेगा, तो उसके लिए मेरे को इनिशियल रजिस्ट्रेशन और लाइसेंस लेना पड़ेगा। उनके हिसाब से मेरे को रजिस्टर और रिकॉर्ड मेंटेन करने पड़ेंगे और मेरे को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा मेरे ऊपर कौन-कौन से लॉ एप्लीकेबल हो रहे हैं, लेबर लॉज एप्लीकेबल हो रहे होंगे। अब सपोज मैंने फैक्ट्री लगा ली कोई खाने पीने की चीज़ों की, पैकेज फूड बेचना है मुझे, तो उसका एफएसएसआई रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा। साथ में मुझे फैक्ट्री लगानी है तो labour law, factory act applicable हो जाएगा, वर्कर से रिलेटेड लॉ एप्लीकेबल हो जाएंगे, तो वो भी देखना है मुझे। Intellectual property right, IPR, trademark, patent, copyright, ये सब आएंगे कि नहीं। अब VG STUDY HUB है तो ये हमारा ट्रेडमार्क है, लोगो है, इसकी रजिस्ट्रेशन होगी बिजनेस की। आप रिलायंस का आर देखते हो, एमडी का एम देखते हो, मैकडी का, तो हर बिजनेस की एक आइडेंटिटी उसके एक वर्ड से होती है या नहीं, तो उसकी भी रजिस्ट्रेशन अलग से होगी। Compliance under labour laws, compliance relating to environmental law. Environmental law कब आ जाते हैं भाई? Air pollution control board, water pollution control board. अगर जैसे हम एजुकेशन का काम कर रहे हैं तो हमारे ऊपर एप्लीकेबल नहीं होंगे, बट अगर हमने ऐसी फैक्ट्री लगा ली जो एयर में पॉल्यूशन करेगा या वाटर में पॉल्यूशन जाएगा, हम केमिकल्स यूज कर रहे हैं, तो हमें उन बोर्ड्स के साथ भी रजिस्ट्रेशन करानी पड़ेगी। फिर अब इसको मैं अगर ऐसे समझूं, सपोज मैं रिलायंस की बात करूं, रिलायंस लिमिटेड कहां कहां रजिस्टर्ड होगा? कहां कहां रजिस्ट्रेशन होगी? सबसे पहले रिलायंस पैदा हुआ तो कहां पर हुआ? ये लॉज एप्लीकेबल हो जाएंगे। कौन सा लॉ एप्लीकेबल हो रहा है पहला? द कंपनीज एक्ट, ये एप्लीकेबल हुआ। सबसे पहले रजिस्ट्रेशन हुई। उसके बाद अगर रिलायंस क्या-क्या काम करता है, केमिकल्स का काम कर रहा है रिलायंस, जो ओरिजिनल काम था सबसे पहले रिलायंस का केमिकल्स था, फिर रिलायंस ने ऑयल का काम शुरू किया, फिर टेलीकॉम का काम शुरू किया, रिटेल में आया, और भी बहुत सारे काम होंगे। अब देखो केमिकल बना रहा है तो केमिकल से रिलेटेड जो डिपार्टमेंट है वहां जाना पड़ेगा हमें, तो हमें यहां पर लाइसेंस लेने पड़ेंगे from applicable for applicable laws, और हम किससे लेंगे? From related authorities. अब देखो ऑयल की ऑयल मिनिस्ट्री है तो उनका डिपार्टमेंट होगा। टेलीकॉम का टी आर ए आई आप नाम सुनते हो, मैसेजेस भी आते हैं टी आर ए आई के कि अनसॉलिसिटेड कॉल या इन नंबर्स की कॉल को पिक मत करो। रिटेल में शॉप एंड एस्टेब्लिशमेंट एक्ट और या जो भी आ रहे हैं, केमिकल में केमिकल मिनिस्ट्री या केमिकल से रिलेटेड जो भी लॉज आ रहे हैं वो यहाँ पर हमें लाइसेंस लेने पड़ेंगे। थर्ड, अब बहुत सारे फैक्ट्री लगेंगी, एम्प्लॉयज होंगे, लाखों एम्प्लॉयज होंगे, लेबर लॉज, लेबर लॉ में सबसे पहले रिलायंस की फैक्ट्री है तो फैक्ट्रीज एक्ट आएगा कि नहीं 1948 का। इस तरह से और एक्ट आएंगे, जैसे आप workman, uh, wages act, minimum wages act है, मैं शॉर्ट में लिखता जा रहा हूं, जब हम पढ़ेंगे तब देखेंगे। एक वेजेस एक्ट है, एक बोनस एक्ट आ जाएगा, ग्रेचुटी आ जाएगा, प्रोविडेंट फंड आ जाएगा, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड, ईएसआई आ जाएगा, एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस, इस तरह से बहुत सारे लॉज एप्लीकेबल हो जाएँगे। फोर्थ, इनकम टैक्स एप्लीकेबल होगा कि नहीं? ये तो आपको पैन नंबर लेना पड़ेगा, जीएसटी नंबर लेना पड़ेगा, कस्टम इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर रहे हो तो उसके बाद टेन नंबर लेना पड़ेगा आपको, पैन, टेन और भी जो रिलेटेड एप्लीकेबल लॉज आ जाएँगे। इस तरह से बिजनेस एंटिटी को सेट करने में लगता है। उसके बाद सिर्फ यही काम नहीं खत्म होगा, फिफ्थ आ जाएगा intellectual property right. Intellectual property right क्या है? रिलायंस का ट्रेडमार्क है। अब मैं आपको लोगो दिखाता हूं, ये सब रजिस्टर्ड होंगे। एक सेकेंड, कहाँ गया? देखो ये, ये लोगो आप देख रहे हो, ये हमने कंपनी लॉ की क्लास में देखा था, मारुति का लोगो है ये। तो ये ब्रांड, ये अब लोगो कोई और यूज नहीं कर सकता। ऐसे ही ब्रिटानिया, ये आप देख रहे हो यहाँ पर ट्रेडमार्क लगा हुआ है, तो ब्रिटानिया कंपनी एक्ट में भी रजिस्टर्ड हुई, प्लस इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट से जो ट्रेडमार्क अथॉरिटी है वहां भी रजिस्ट्रेशन करानी पड़ेगी। और आप देखो रिलायंस, रिलायंस का ये लोगो है, ये आर बना हुआ है, रजिस्टर्ड है। आईटीसी का ये रजिस्टर्ड है। अब आईटीसी के देखो बहुत सारे प्रोडक्ट हैं, बिंगो, आशीर्वाद, आटा आता है, ये नाम भी रजिस्टर्ड हैं। अब बिंगो नाम का आपको कोई और नहीं मिलेगा। सनफीस्ट, फियामा डीविल, नाम जो भी लिखते होंगे। और क्या-क्या प्रोडक्ट हैं आप देखो, आपके हाथ में जो कॉपी होगी शायद वो हो क्लासमेट, क्लासमेट की कॉपी आती है। विल्स सिगरेट आप देखते हो, मौर्य शेरेटन होटल, ये नाम है। अब ये नाम से कोई आपको और प्रोडक्ट नहीं मिलता, क्यों नहीं मिलता? क्या बिंगो चिप्स मैं नहीं बना सकता? उन्होंने इनको भी रजिस्टर कर रखा है। तो आईटीसी कंपनी एक्ट 2013 में भी रजिस्टर्ड है, इनकम टैक्स में भी रजिस्टर्ड है, जीएसटी में भी रजिस्टर्ड है, कस्टम में भी रजिस्टर्ड है, फूड एफएसएसआई एआई डिपार्टमेंट है उसमें भी रजिस्टर्ड है, सिगरेट है तो टोबैको इंडस्ट्री होगी, होटल इंडस्ट्री है तो होटल इंडस्ट्री से जो लॉ होंगे, plus intellectual property right, plus labour laws, ये सारे इस तरह से लॉ एप्लीकेबल होते चले जाएँगे जो जो हम काम कर रहे हैं। अब कोई भी कंपनी अपना, जैसे आप पेप्सी का लेज चिप्स देखते हो तो लेज के नाम से अब आप चिप्स नहीं बना सकते, नहीं तो ऐसे तो कोई भी उनकी गुडविल का फायदा ले लेगा। आपने ये देखा एम, मैकडी का एम देखते हो आप, तो वो मैकडी का एम देखते ही आप क्या करते हो, सीधा वहाँ जाते हो कि आप ये नहीं देखते कि वो मैकडी रियल है या नहीं, आपने लोगो देखा और आप उस पर बिलीव करते हो कि ये है, तो वो उनकी प्रेस्टीज है, गुडविल है, उनकी आइडेंटिटी है, करोड़ों अरबों रुपए की उसकी कीमत है उस ब्रांड की और उस सिंबल की जिसको आंख मीच का हम भरोसा करते हैं। तो जिन कंपनियों ने इनको खड़ा किया तो उनकी प्रोटेक्शन होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? तो ये इस तरह से ये सारी कंपनियों ने अपने यहाँ पर ब्रांड, डाबर, गोदरेज, टाटा, टाटा की हर गाड़ी पर आप ये ब्रांड देखोगे। अगर जनरल मोटर है तो क्या ब्रांड आता है, मर्सिडीज वगैरह पे ये देखते हो, ऑडी पे आप चार सर्कल देखते हो, ये उनकी पहचान है। मारुति का एम देखते हो, होंडाई का एच देखते हो, तो ये उनके हर प्रोडक्ट पे होता है। और आप कार का सिर्फ वो सिंबल देखकर आइडेंटिफाई कर लेते हो कि ये किस ब्रांड की कार है, उनको पूरा नाम लिखने की जरूरत नहीं पड़ती। तो ये सारे बहुत और बहुत बड़ी वैल्यूज़ हैं इनकी। कोई चोरी से अगर ये यूज़ करे, प्रोडक्ट बनाकर बेचना शुरू कर दे, अब मान लो आप एम, एम देखा और आप एम देखकर बर्गर खाने चले गए, अब मेरे पास लाइसेंस नहीं था, मुझे मैकडी से प्रायर अप्रूवल लेनी पड़ेगी क्योंकि रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क है, और अगर मैं नहीं लेता तो वो मेरे ऊपर केस कर सकते हैं और मुझे उनको कंपनसेशन और पेनल्टीज पे करनी पड़ेंगी। ऐसे तो कोई भी किसी की ब्रांड वैल्यू को यूज़ कर लेगा। तो ये आप एज अ कंपनी सेक्रेटरी जब बैठे होगे तो ये बहुत बड़ी प्रोटेक्शन है इनसे रिलेटेड। इनसे रिलेटेड कई लॉयर्स स्पेशलाइज हैं कि अगर किसी ने वायलेशन किया तो वो उनके अगेंस्ट केस लड़ते हैं। इंडियन ऑयल, ऐसे ही कोई भी ऑयल नहीं बेच सकता। अब अगर आपको ऑयल का काम करना है तो ऑयल मिनिस्ट्री से आपको लाइसेंस लेना पड़ेगा। इस तरह से ये आपका सब्जेक्ट आने वाला है जो हम पढ़ रहे हैं।
ठीक है जी, तो हमें अभी तो ये पता चला कि व्हाट इज दिस सब्जेक्ट, हमें क्या पढ़ना है। तो हमें अब ये सब्जेक्ट को ये सोच के करना है कि भाई मुझे अगर कोई बिजनेस स्टार्ट करना है या मेरे किसी रिलेटिव को या मेरे फ्रेंड को या मेरी कंपनी को, तो बिजनेस सेटअप करने के लिए एंटिटी क्या-क्या जरूरी है, रजिस्ट्रेशंस क्या-क्या जरूरी हैं, और उसके बाद अगर भगवान ना करे बंद करने की नौबत आई तो बंद करने के लिए भी क्या लॉज हैं। डॉर्मेंट कंपनी आपने थोड़ा सा पढ़ा होगा आईईटी में अगर, कि अगर कंपनी दो साल तक अपनी रिटर्न्स फाइल नहीं करती तो आरओसी उसको डॉर्मेंट, डॉर्मेंट मतलब इनएक्टिव कंपनी मान लेता है। या हमने अभी बिजनेस के बारे में सोचा, कंपनी रजिस्टर्ड कर ली, बट हमें बिजनेस स्टार्ट होने में अभी पाँच दस साल लगेंगे, तो हम कंपनी की सारी कंप्लायंस नहीं करते, तो हम स्टेटस ले लेते हैं कि वी आर डॉर्मेंट, इनएक्टिव। जब हम काम शुरू करेंगे तो हम एक्टिव कंपनी का स्टेटस ले लेंगे। दूसरा, आरओसी के पास अगर हम अपनी रिटर्न्स फाइल नहीं कर रहे तो आरओसी मान लेता है कि हम इनएक्टिव हैं, फिर उसको बाद में स्ट्राइक ऑफ भी किया जा सकता है, या कंपनी नॉन कंप्लायंस कर रही है तो आरओसी अपने रजिस्टर से नाम काट देता है, या कंपनी को पूरा बंद करना हो तो वाइंडिंग अप हो जाती है, इंसॉल्वेंसी हो गई तो आईबीसी लॉ एप्लीकेबल हो जाते हैं। तो वो सब भी आप यहाँ पढ़ोगे तो वो कंपनी लॉ से शिफ्ट होकर सारे लॉ कहाँ पर आ जाएंगे, यहाँ पर। तो आप जैसे registration of company, memorandum article, formation of LLP, इन सबसे रिलेटेड लॉ आप कंपनी लॉ में नहीं पढ़ोगे, वो यहाँ पढ़ोगे, प्लस इसके अलावा जो अदर लॉज एप्लीकेबल है। अब एक बार हम फर्स्ट चैप्टर पे आते हैं, थोड़ा सा उसका लुक लेते हैं। तो अब ये सब्जेक्ट के बारे में आपको समझ आया। इसमें आपको देखो खास ध्यान क्या देना है, एक बार मैं दोबारा वापस आ रहा हूं। देखो पार्ट ए सिर्फ 40 मार्क्स का है और चैप्टर कितने हैं, 12। पार्ट बी 30 मार्क्स का है, 35 मार्क्स का, और चैप्टर कितने हैं, 6। ये एलोकेशन बड़ी अजीब सी की हुई है इंस्टीट्यूट ने, मतलब यहाँ 35 मार्क्स के लिए हमें 6 चैप्टर पढ़ने हैं और यहाँ 40 मार्क्स के लिए हमें 12 चैप्टर्स पढ़ने हैं। बट पढ़ने हैं एग्जाम में क्वेश्चन तो सबसे आने हैं। और सबसे बड़ा ट्रम्प कार्ड है हमारे ये 3 चैप्टर। ये 3 चैप्टर क्या हैं, 25 मार्क्स में ही हमें 3 चैप्टर पढ़ने को मिल रहे हैं। और हमने जब पढ़ाई स्टार्ट करनी है तो अपने टाइम को एलोकेट ही इस तरह से करना है कि भाई इसका तो एक वर्ड भी नहीं छूटना चाहिए कि 25 मार्क्स में 3 चैप्टर हो रहे हैं हमारे। ये चैप्टर कम लग रहे हैं बट लेंथी बहुत है, थोड़ा सा बोरिंग हो जाता है। इसको भी पढ़ना तो है, इसको हम अपने तरीके से पढ़ेंगे। ये आपका मेन काम आने वाला टाइप पार्ट है। एक्चुअल में जो आपके प्रोफेशन में काम आएगा वो ए पार्ट और सी पार्ट काम आना है। ये पार्ट बहुत ज़्यादा काम नहीं आता, या आता है तो कंपनी या बिजनेस सेट हुआ तो वंस अ वाइल, बट ये तो लाइफ टाइम चलते रहने हैं लॉ। बट हमें सारा पढ़ना है। एलोकेशन हमने इस तरह से की है, तो मान के चलो 40 और 25, 65, इसमें से अगर मैं कंपनी लॉ पार्ट मान लूँ ना तो अप्रोक्सीमेट 40% तो कंपनी लॉ ही है आपका। 45 या मैं 50% भी कर दूं तो हमारा इतना टाइम तो कंपनी लॉ में ही जाने वाला है, बाकी हम साथ-साथ करेंगे। ठीक है जी। अब आते हैं बुक पर। देखो आपका जो फर्स्ट चैप्टर है चॉइस ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, नाम से ही आपको नजर आ रहा होगा यहाँ पर कि फर्स्ट चैप्टर में ये बोला गया है कि हमें बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन चूज करनी है तो किस तरह से चूज करनी है। चॉइस ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, इसमें देखो क्या आ रहा है। This may be called process of planning and organizing, which are integral part of business management. Choosing a form of business entity in crucial to successful organization. मतलब हमें जब भी बिजनेस स्टार्ट करना है तो हमारे को सबसे पहले चूज करना पड़ेगा कि हम क्या एंटिटी को चूज करें, और वो किस पर डिपेंड करेगा, हमारा ऑब्जेक्ट क्या है, क्या काम करना है। कई काम ऐसे हैं जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ही कहते हैं कि आपको कंपनी फॉर्म करनी ही पड़ेगी, आप सोल प्रोपाइटर और पार्टनरशिप में कर ही नहीं सकते। जैसे स्टार्टअप वेंचर को भी आपको प्राइवेट कंपनी बनानी ही पड़ेगी। ऐसे ही बहुत सारे बिजनेस हैं जो कंपनी की फॉर्म में ही हो सकते हैं, वो आप इंडिविजुअली सोल प्रोपाइटर और पार्टनरशिप में नहीं कर सकते। तो आपको सबसे पहले अपने बिजनेस का ऑब्जेक्ट क्या है, नेचर एंड साइज, नेचर क्या है, साइज कितना है, कितने टाइम के लिए करना है, जल्दी बंद करना है, लॉन्ग रन में करना है, अकेला करना है, किसी के साथ करना है, अपने पैसे से करना है, लोन लेने हैं, बैंकों से लोन लेना है या पब्लिक से पैसा लेना है, या पब्लिक से लोन लेना है। पब्लिक से लोन और बैंक से लोन में क्या फ़र्क है? बैंक से लोन लेते हैं हम, टर्म लोन कहलाया जाता है। पब्लिक से लोन लेते हैं तो वो डिबेंचर इशू हो गए, डिपॉजिट्स हो गए, तो वो भी आपको डिपेंड करना है। और आपको शेयर इशू करने हैं, अगर आप लोन लेते हो तो आपको पैसा वापस करना पड़ेगा एक सर्टेन टाइम पर, और अगर आप शेयर्स इशू कर देते हो तो आप परपेचुअल हो जाते हो, वाइंडिंग अप तक आपको पैसा वापस नहीं करना, शेयर होल्डर आपसे पैसा नहीं मांग सकता, सिर्फ वो अपने शेयर्स किसी और को ट्रांसफर कर सकता है, बेच सकता है, बट वो आपसे पैसा मांग नहीं सकता। तो ये डिपेंड करेगा केस टू केस बेसिस। अगर मेरे को बहुत इंडेफिनिट पीरियड के लिए लॉन्ग रन में काम करना है और बहुत सारे पैसे की जरूरत पड़ने वाली है, बहुत सारे लोगों से पैसा लेना पड़ेगा, तो मैं ऑब्वियसली <clears throat> किस में जाऊंगा, कंपनी की फॉर्म में जाऊंगा, क्योंकि शेयर्स कंपनी इशू कर सकती है। अब अगर मैं कहूं कि कोई भी पर्सन या एक से ज्यादा लोग बिजनेस के बारे में सोच रहे हैं, अगर बिजनेस के बारे में सोच रहे हैं तो क्या-क्या थॉट उनके माइंड में आएंगी। सबसे पहले तो भाई ऑब्जेक्ट क्या है हमारा, पर्पस क्या है, नेचर क्या है हमारे बिजनेस का, साइज क्या है हमारे बिजनेस का, कैपिटल रिक्वायरमेंट कितनी है, रिस्क कितना लेना है हमें, लायबिलिटी लिमिटेड रखनी है या अनलिमिटेड रखनी है, टेन्योर क्या रहेगा हमारा, कितने ड्यूरेशन के लिए करना है हमें, और बहुत बहुत चीज़ें, मैनेजमेंट आ जाती है यहाँ पर, कैसे करनी है। अब यहाँ ऑब्जेक्ट में ये भी आ सकता है प्रॉफिट के लिए है, नॉन प्रॉफिट के लिए है। नॉन प्रॉफिट मतलब चैरिटी के लिए हम कर रहे हैं या कमाने के लिए कर रहे हैं। नेचर ऑफ बिजनेस, क्या काम कर रहे हैं। अब अगर ये मेरे को लग रहा है कि मैं अकेला काम संभाल सकता हूं तो मैं ये अकेले ऑब्वियसली करूंगा, किसी और को अपने साथ क्यों मिलाऊंगा। तो अगर कोई एक पर्सन एलोन है तो वो सोल प्रोप्राइटर में जाएगा या वो वन पर्सन कंपनी में चला जाएगा। ओपीसी आपने सुनी है, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं, समझ जाओगे। तो वो यहाँ पर कंपनी एक्ट एप्लीकेबल हो जाएगा अगर वो लिमिटेड लायबिलिटी वगैरह का फायदा लेना चाहता है। अगर एक आदमी एक से ज़्यादा के, के साथ काम करना चाहता है तो वो किस में जाएगा, पार्टनरशिप में जाएगा, एचयूएफ में जा सकता है, एलएलपी बना सकता है, या वो कंपनी बना सकता है, सोसाइटी बना सकता है, कोऑपरेटिव सोसाइटी आपने नाम सुना होगा, अभी मैं इनके एग्जांपल लूंगा। सोसाइटी बना सकता है, ट्रस्ट बनाकर काम कर सकता है, एनपीओ बनाकर काम कर सकता है। कंपनी में दो तरह की आ जाएगी, एनपीओ आ जाएगी या अदर कंपनी आ जाएगी। प्रॉफिट, अगर मुझे काम नहीं बिजनेस करना है बट हमारा पर्पस चैरिटी है, जैसे रिलायंस फाउंडेशन आपने नाम सुना, इट इज एनपीओ। पतंजलि और भी टाटा सन सुना होगा आपने, वो ट्रस्ट की फॉर्म में आ जाता है। अमूल आपने सुना होगा, कोऑपरेटिव सोसाइटी में आ जाता है। तो इस तरह से अभी हम डिस्कस कर रहे हैं एक एक चीज़ों को। तो ये डिपेंड करेगा कि मेरे मेन मेन पार्ट क्या है, मैं क्या काम कर सकता हूँ। मैं अकेला काम संभालना चाहता हूँ, मैं अकेला उस बिजनेस के लिए कैपिटल अरेंज कर सकता हूँ, मैं रिस्क ले सकता हूँ, डिसीजन मेकिंग ले सकता हूँ, अकेला संभाल सकता हूँ। तो मेरे पास दो चॉइस हैं, सोल प्रोपाइटर कर लूँ, और अगर मेरे को रिकॉग्नाइज एंटिटी, रजिस्टर्ड एंटिटी में जाना है तो ओपीसी में चले जाऊँ, क्योंकि वेटेज किसकी ज़्यादा होएगी, जो लॉ के अंडर रजिस्टर्ड है। सोल प्रोपाइटर उतना ऑथेंटिकेटेड या उतना रजिस्टर्ड एंटिटी या रिकॉग्नाइज्ड एंटिटी नहीं माना जाता जितना कंपनी मानी जाती है, क्योंकि कंपनी के ऊपर सर्टेन लॉ है। तो वन पर्सन कंपनी कंसेप्ट ही इसीलिए लाई गई थी कि जो छोटे बिजनेसमैन कॉर्पोरेट फॉर्म को यूज करना चाहते हैं वो आ जाएं। आपने अभी सुना होगा, एक अभी बजट में अमेंडमेंट आई है कि, और आपने ईटी में सुना होगा, वन पर्सन कंपनी की पेड अप कैपिटल की लिमिट 50 लाख होती थी और टर्नओवर की 2 करोड़ होती थी। अगर आप इसको क्रॉस कर गए तो आपको नॉर्मल प्राइवेट और पब्लिक कंपनी में आना पड़ेगा। अब इसको हटा दिया गया है विद इफेक्ट फ्रॉम 1 अप्रैल 2021। आपने शायद पहले वो पढ़ा होगा, बट अब जो दिसंबर 21 एग्जाम ऑनवर्ड के लिए आएगा कि ओपीसी में पहले क्या था कि एक सोल प्रोप्राइटर ओपीसी में काम करे, छोटे बिजनेसमैन को ये फैसिलिटी दी गई थी, और अगर उसका बिजनेस साइज बढ़ रहा है, बिजनेस साइज किससे बढ़ता है? पेड अप कैपिटल बढ़ रही है। पेड अप कैपिटल क्यों बढ़ रही है? आप बिजनेस में पैसा और डाल रहे हो, या आपकी टर्नओवर बढ़ रही है 2 करोड़ से ऊपर, तो आपको एक बड़ी कंपनी की फॉर्म में आना पड़ेगा, नॉर्मल प्राइवेट कंपनी और पब्लिक कंपनी में। तो वो रिस्ट्रिक्शन हटा दी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसी बजट में। क्यों हटाई होगी बच्चों बताओ, क्यों हटाई होगी? रीजन क्या होगा? क्योंकि गवर्नमेंट एनकरेज करना चाहती है सोल प्रोप्राइटर से वन पर्सन कंपनी में आने के लिए। गवर्नमेंट ये चाहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग कॉर्पोरेट एंटिटी की फॉर्म में आए। कॉर्पोरेट एंटिटी की फॉर्म में जब आप आओगे तो आपको एक रिकॉग्नाइज्ड एंटिटी माना जाएगा। जैसे हम एग्जांपल लेते हैं कि एक आपको स्कूल में एडमिशन लेना है, एक recognise by central board of education है सीबीएसई, और एक अनरिकॉग्नाइज है, आप कहाँ प्रेफर करोगे? एक कॉलेज है डीयू से रजिस्टर्ड है और एक रजिस्टर्ड नहीं है, तो आप किस में प्रेफर करोगे? तो ऑलवेज रिकॉग्नाइज एंटिटी की वैलिडिटी या वैल्यू या विश्वास ज़्यादा होता है। तो अगर आप बिजनेस सोल प्रोपाइटर में कर रहे हो तो आपके साथ जो लोग डील करेंगे वो घबराएंगे कि ये रजिस्टर्ड एंटिटी नहीं है, रिकॉग्नाइज एंटिटी नहीं है। खास तौर से दिक्कत आती थी जो हैंडीक्राफ्ट वाले सूरज कुंड मेला वगैरह में जो काम करते हैं, हैंडीक्राफ्ट वाले या स्मॉल स्केल वाले जब बिजनेस करते थे, अगर उनको बाहर इंडिया से बाहर किसी से बिजनेस करना है तो वो लोग उन पे ट्रस्ट नहीं करते थे, क्योंकि आप कहीं गवर्नमेंट के साथ रजिस्टर्ड ही नहीं हो, कल को आप भाग गए, अपने कॉन्ट्रैक्ट को पूरा नहीं किया तो कहाँ पकड़ेंगे। तो government mainly one person company छोटे बिजनेसमैन के लिए ही लेकर आई थी कि आप सोल प्रोपाइटर में रहो, ठीक है, बट अगर आप रिकॉग्नाइज एंटिटी लेना चाहते हो तो आप कंपनी एक्ट में आ जाओ। इससे फायदा क्या होगा, बैंक आपको इजीली लोन दे देगा। सोल प्रोपाइटर का बैंक को पता है कि कब भाग गया पता नहीं, कंपनी है तो रजिस्टर्ड है, बैंक वहां से डिटेल ले सकता है सारे। कोई फॉरेनर कंपनी डील करना चाहता है हमसे, अगर हम रजिस्टर्ड एंटिटी हम दिखाएंगे वी आर रजिस्टर्ड कंपनी या वी आर अनरजिस्टर्ड कंपनी, तो सामने वाले का भरोसा किस पर आएगा? ऑब्वियसली रजिस्टर्ड एंटिटी पर आएगा। सेम पार्टनरशिप, पार्टनरशिप भी सेम अनरजिस्टर्ड एंटिटी ही ट्रीट होती है, हालांकि हम पार्टनरशिप डीड को रजिस्टर कर सकते हैं बट उसके ऊपर कोई स्पेसिफिक लॉस ज़्यादा एप्लीकेबल नहीं है। तो उसके लिए दूसरी फॉर्म क्या लाई गई, आप एलएलपी में चले जाओ, लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप, और बेटर हो जाता है। या आप किस में चले जाओ, कंपनी में चले जाओ। तो एलएलपी बीच का रास्ता है, तो जब हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे तो और समझ आएगा। अब पार्टनर्स काम कर रहे हैं, पार्टनर्स को डर लगता है, देखो मैं अब यहाँ लिख देता हूँ, सोल प्रोप्राइटर। सोल प्रोप्राइटर को चॉइस क्या है, वन पर्सन कंपनी में जा सकता है वो, और सोल प्रोप्राइटर खुद को लग रहा है कि नहीं जी मैं तो खुद अपना काम करूंगा तो खुद रहे, मेरे को रजिस्टर नहीं होना, नहीं तो वो किस में चला जाए, वन पर्सन कंपनी में। और अगर मैं पार्टनरशिप की बात कहूं, यहां पर ये बंदा अकेला है, यहां पर मिनिमम टू और ज्यादा हो सकते हैं, बट पार्टनरशिप एक्ट या कंपनी एक्ट कहता है मैक्सिमम ट्वेंटी और कंपनी एक्ट कहता है मैक्सिमम फिफ्टी, इससे ज़्यादा नहीं हो सकते। कंपनी एक्ट को ही हम मानेंगे तो फिफ्टी से ज़्यादा आपको क्या करना पड़ेगा, अगर आप ज़्यादा हो रहे हो तो आपको कहीं पर रजिस्ट्रेशन होनी ज़रूरी है। अब रजिस्ट्रेशन आप कंपनी एक्ट टू थाउजेंड थर्टी में कर लो, या सोसाइटी एक्ट में चले जाओ, या कोऑपरेटिव सोसाइटी में चले जाओ, या आप ट्रस्ट बना लो, बट अनरजिस्टर्ड नहीं रहोगे। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कहती है जब जितने ज़्यादा लोग बढ़ते जा रहे हैं उतना ज़्यादा झमेला बढ़ता जाएगा, डिस्प्यूट बढ़ेंगे, और ब-, लोग बढ़ने का मतलब ही क्या है, बिजनेस बढ़ रहा है, तो बिजनेस बढ़ रहा है तो गवर्नमेंट कहती है आपको रजिस्ट्रेशन करानी पड़ेगी। अब ये लोग चिल्लाते थे कि हमें इसमें नहीं जाना, तो इसी का एक रास्ता दे दिया गया एलएलपी, लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप। इससे क्या होगा, इनकी लायबिलिटी अनलिमिटेड थी कि अगर कल को लॉस हो गया तो घर से पैसे लाके देने पड़ेंगे, तो वो अब कंपनी का और एलएलपी का फॉर्म ले सकते हैं। तो ये दोनों में चॉइस आ गई कि LLP is a midway between the company and, तो उस पर कंपनी एक्ट का सारे प्रोविजन एप्लीकेबल नहीं होते, बट बेटर रिकॉग्नाइज एंटिटी मानी जाती है, और इसमें पार्टनर्स की नो लिमिट, पार्टनर्स की कोई लिमिट नहीं होती। सबसे बड़ी ब्यूटी इसकी है। तो अगर एक पार्टनरशिप को पार्टनरशिप में ही रहना है और नंबर ऑफ पार्टनर बढ़ाने हैं कि आपके ट्वेंटी या फिफ्टी से ज़्यादा हो रहे हैं, तो आप कहाँ पर आओगे, एलएलपी में आ जाओगे। और आपको लग रहा है कंपनी लॉ में जाना है तो आप कंपनी लॉ में चले जाओ। तो ये अपॉर्चुनिटी दी गई। ये जो तीनों चीज़ें आप देख रहे हो मोस्टली नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस के लिए होती है, बट अगर आप नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, ये शेयर्स इशू नहीं कर सकते, तो यहाँ पर क्या आ जाएंगी, नॉन प्रॉफिट। बट ये मतलब कमर्शियल एक्टिविटी भी करते हैं, अभी मैं एग्जांपल्स लूंगा जब इनका आऊंगा, बट ये मोस्टली थोड़ा से क्लोज नेट होते हैं, और कंपनी एक मॉडर्न फॉर्म है और एक बेटर फॉर्म है जो है। तो अभी हम इन पर भी टॉपिक्स पर बात करेंगे जब आएंगे तो। अब पार्टनरशिप के बाद अलग फॉर्म सारी कहाँ पर आ गई ये, तो अब आओ एक बार बुक में।
ये डिपेंड करेगा case to case basis. Also depend upon the will of owner of the business entity which they want to accomplish. अब सोल प्रोप्राइटरशिप का मतलब आपको समझ आया कि सोल प्रोप्राइटर का मतलब ही यही है कि हम अकेले काम करेंगे, सारी कैपिटल हमारी, डिसीजन मेकिंग हमारा, रिस्क हमारा, डूबे या चले, आबाद या बर्बाद कुछ भी हुए, मैं तो अकेला, मैं किसी की नहीं सुनूँगा, मैं किसी को साथ में नहीं मिलाऊँगा। दूसरा पार्ट आ जाता है पार्टनरशिप। पार्टनरशिप में ऑब्वियसली दो लोग कम से कम है, तो दो लोग होंगे तो डेफिनेटली कंफ्लिक्ट के चांस भी बढ़ेंगे। आप देखते हो, आप घर में कई बार सुना होगा पार्टनरशिप नहीं करनी चाहिए, या पार्टनरशिप करो तो बहुत कुछ सेक्रीफाइस करने पड़ते हैं, एक दूसरे की रिस्पेक्ट चाहिए, एक दूसरे के बारे में हम समझें, एक दूसरे की बात सुने, मैनेजमेंट डिसीजन लो। पार्टनरशिप में कंफ्लिक्ट क्यों होते हैं? जब सब अपनी अपनी चलाने लग जाते हैं तो वो वहाँ पर गड़बड़ हो जाती है सारी। तो पार्टनरशिप को डिस्प्यूट जल्दी खड़े हो जाते हैं, फिर कोई प्रॉपर एग्रीमेंट नहीं था, झगड़े ज़्यादा खड़े हो जाते हैं, तो उसके लिए हम क्या चूज़ कर लेते हैं? कंपनी, क्योंकि कंपनी में मेमोरेंडम है, आर्टिकल है, पूरी हमारी रजिस्ट्रेशन है, हम कुछ भी इस तरह से स्टेप बैक या किसी के साथ धोखा नहीं कर सकते। तो पार्टनरशिप की अपनी लिमिटेशंस हैं, ये भी आगे डिटेल में पढ़ेंगे हम। एच यू एफ ये तो सिर्फ है ही हमारी फैमिली का बिजनेस, कोई बाहर वाले से तो हम बात ही नहीं करेंगे, और इसका मालिक करता ही होगा, और इसको भी इंडिविजुअल एंटिटी की तरह ही ट्रीट किया जाता है एज पर इनकम टैक्स। चाहे काम सारे कर रहे हैं बट जिम्मेवारी एक कर्ता के ऊपर आ जाती है सारी। लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है। इन तीनों केसेस में लायबिलिटी अनलिमिटेड है, मतलब अगर लॉस हुआ तो घर बार बेचकर भी, घर के असेट्स बेचकर भी पैसा देना पड़ेगा। बट अगर आप कंपनी की फॉर्म में आ जाते हो तो हमेशा लिमिटेड लायबिलिटी हो जाती है। एलएलपी में आ जाते हो तो आप लिमिटेड लायबिलिटी में आ जाते हो। लिमिटेड लायबिलिटी का मतलब है कि अगर लॉस हो गया तो जो कंपनी में या फर्म में पैसा बचा है वही क्रेडिटर को मिलेगा, पार्टनर्स घर से लाकर नहीं देंगे, उनकी पर्सनल असेट से पैसा रिकवर नहीं किया जा सकता। तो एलएलपी का सबसे बड़ा फायदा ये है। तो ऑब्वियसली जब एक छोटे बिजनेसमैन का रिस्क लेवल बढ़ता चला जाता है तो उसको डर लगने लग जाता है कि कल को लॉस हो गया तो मैं कहाँ से पे करूँगा। देखो, मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ, मिस्टर हल्दीराम कौन है सब जानते होंगे, क्या काम करते थे? भुजिया वाला, वर्ड क्या लगाते हैं हम आगे इनके, एक मिनट, ये सबसे पहले सोल प्रोप्राइटर थे, आई थिंक बीकानेर या राजस्थान की किसी सिटी से थे ये। उसके बाद दिल्ली चांदनी चौक में आए थे ये, और इनका काम पहले भुजिया जो नमकीन आती है ओरिजिनल वो ही बेचते थे, सिर्फ बाल्टी में डाल के आसपास। बिजनेस बढ़ा तो लोग भी बढ़े, तो मिस्टर हल्दीराम एंड उनकी फैमिली आ गई और बिजनेस बढ़ा। यहाँ पर बिजनेस बढ़ता चला जा रहा है तो फैमिली की जरूरत पड़ी, सबने मिलके काम किया। अब फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर उनकी कैपिटल, फॉर एग्जाम्पल उन्होंने कुछ सौ रुपए से शुरू की होगी, रुपी हंड्रेड से शुरू की थी, यहाँ पर रुपी वन लाख हो गई। अब बिजनेस और बढ़ता चला गया, बिजनेस का साइज और बढ़ता चला गया, वन करोड़ हो गया, तो लोग की भी और जरूरत पड़ने लग गई। दूसरा, बिजनेस में उनकी जो कैपिटल थी अब दो तरह से हो गई, ऑन भी हो गई और लोन्स भी हो गए। सपोज उसमें उन्होंने सिक्सटी लाख अपने थे उनके और फोर्टी लाख के लोन्स ले लिए उन्होंने। अब भाई कल को लॉस हो गया तो इस लोन वाले को पैसा कहाँ से देंगे? अपने ये फैमिली मेंबर सारे जिम्मेवार होंगे कि नहीं लाला हल्दीराम के? तो अब उसके बाद बिजनेस और बढ़ता चला गया। सपोज ये रुपी फिफ्टी करोड़ का हो गया। अब उसमें जो उनके पास कैपिटल थी, पता चला जी बीस करोड़ अपनी हो गई और तीस करोड़ का लोन हो गया। लोन बढ़ते चले गए, बड़े-बड़े रेस्टोरेंट खोले। आपको मैं बताऊं, नाइनटीन नाइंटी टू में मैं बीकॉम कर रहा था, तो हम चांदनी चौक के पास एक हार्डिंग्स लाइब्रेरी है पुरानी दिल्ली स्टेशन के सामने। तो पुरानी दिल्ली रेलवे स्टेशन के सामने एक हार्डिंग्स लाइब्रेरी है, अंग्रेजों के टाइम की बनी हुई है। तो वहाँ पढ़ने जाते थे अपने घर से, और मेरे घर से दस किलोमीटर दूर था, डीटीसी की बस में जाते थे हम।
क्योंकि तब इतनी फ़ोन वोन तो होते नहीं थे ना, बाइक स्कूटर इतने होते थे। 1992 की बात कर रहा हूँ, आप लोगों का प्रस्थान शायद इस दुनिया में नहीं हुआ था तब। तो उस टाइम पर हम वहाँ पढ़ने जाते थे तो चांदनी चौक आपने सबने सुना है, दिल्ली वालों ने और दिल्ली वालों के बाहर वालों ने भी। वहाँ पर हल्दीराम जी की सिर्फ एक दुकान थी मिठाई की, सोल प्रोपाइटर में रहे थे वो, और तब वो बहुत कुछ मिठाइयाँ कुछ नमकीन बेचते थे और शाम को स्नैक्स होते थे, तो हम वहाँ पे जाते थे, शीशगंज गुरुद्वारा है उसके सामने हम खाते थे और आ जाते थे। एक ओरिजिनल दुकान थी 1992 में। अब जब उनको बिजनेस बढ़ाना था, जगह जगह आउटलेट्स खोलने थे, तो सारा पैसा तो अपना नहीं हो सकता, उनको लोन लेने की ज़रूरत पड़ी होगी। जब उन्होंने लोन लिए होंगे तो डर क्या लग रहा होगा बैक ऑफ माइंड कि कल को मेरा ये रेस्टोरेंट नहीं चला, मेरा ये बिजनेस नहीं चला, तो मैं पैसे कहाँ से दूंगा, जो मैंने पिछले 30 40 50 साल में कमाया है सब डूब जाएगा। ये होता है कि नहीं होता? तो छोटा बिजनेसमैन बिजनेस बड़ा करने में डरता है, घबराता है कि भाई मैं बिजनेस बड़ा करूंगा, मुझे लोन लेने हैं, तो कल को अगर बिजनेस ना चला तो मैं लोन पे कैसे करूंगा, मेरी ज़िंदगी भर की कमाई चली जाएगी। तो कभी भी छोटा बिजनेसमैन बड़ा होने का रिस्क नहीं ले पाता इस कारण से। दूसरा, बैंक्स भी लोन नहीं देते कि आप अनरजिस्टर्ड एंटिटी हो, आपको कल को कहाँ पकड़ेंगे, आप भाग गए और पैसे नहीं दे पाए तो आपकी गारंटी कौन देगा। तो ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम आता है बिजनेस को चलाने में। आपने बहुत सारे ऐसे बिजनेस सुने हैं, आपने जो दिल्ली में बच्चे रहते हैं, आपने ज्ञानी आइसक्रीम सुना? ज्ञानी आइसक्रीम भी चांदनी चौक में एक छोटी सी शॉप होती थी और उस शॉप में सिर्फ रबड़ी फलूदा, आइसक्रीम फलूदा और सर्दियों में गुलाब जामुन और गाजर का हलवा, तीन चीज़ें मिलती थी बस। आज आप ज्ञानी आइसक्रीम की आउटलेट देख रहे हो, सब जगह फैली हुई है। हल्दीराम देख लो, पूरे ऑल ओवर नॉर्थ इंडिया में तो बहुत सारी इनके आउटलेट्स खुले हुए हैं। तो आज ये किस लेवल पर पहुंच चुके हैं? तो अब इन्होंने क्या बना ली, जब बिजनेस साइज बढ़ा, ये फॉर्म में आ गए company. Suppose Haldiram private limited बना ली, एग्जैक्ट टाइम जो भी होगा मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूं सिर्फ, अभी वो प्राइवेट लिमिटेड में ही है। अब उनकी कैपिटल आप मान के चलो सपोज रुपीस 500 करोड़ है, होगी कि नहीं होगी? ये बड़े आराम से होगी, इससे कहीं ज्यादा होगी।
क्या होगा यहाँ पर, इस कैपिटल में सारा पैसा अपना नहीं होगा, शेयर्स होंगे और लोन होंगे। बट अब क्या होगा कि कल को अगर हल्दीराम में लॉस होता है तो उनको घर से पैसा लाकर नहीं देना। ये लिमिटेड लायबिलिटी का सबसे बड़ा फायदा है। तो बिजनेस साइज जैसे जैसे कैपिटल रिक्वायरमेंट, रिस्क एपेटाइट बढ़ती है, उस हिसाब से हम चूज करते हैं। अब अगर कोई एक बिजनेसमैन डायरेक्टली ही बड़ा बिजनेस कर, बिजनेस करे तो वो क्या बनाएगा, कंपनी बनाएगा। अब मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूं जो आपका वेल नोन है, फ्लिपकार्ट। फ्लिपकार्ट दो लोग थे, मिस्टर सचिन बंसल और एक और थे, मेरे को नाम याद नहीं आ रहा, वो भी बंसल है। ये दो फ्रेंड्स थे, ये टू फ्रेंड्स थे। इन्होंने सोचा बिजनेस करने की, आईआईटी के पास आउट हैं, जॉब करते थे, कि हम ऑनलाइन सेलिंग प्लेटफॉर्म बनाएंगे। और इन्होंने बुक्स से शुरू किया था इनिशियली कि हम बुक्स बेचेंगे। एक न्यू आइडिया था, तब तक ऐसा नहीं होता था, और उन्होंने ऑनलाइन शॉप खोली बुक्स की। तो उन्होंने रुपी टू लाख से स्टार्ट किया बेंगलोर के अपने एक फ्लैट से, और उन्होंने Flipkart for example private limited बना ली। ये उन्होंने शुरू से ही सोचा क्योंकि विजन बड़ा था। उन्होंने कहा हमें एक बड़े लेवल पे काम करना है, कल को हमें और ज़रूरत पड़ेगी। ये आई थिंक 2012 के आसपास या 10 के आसपास, मुझे नहीं मालूम कब शुरू हुई थी, मैं एक दिन आपको एग्जैक्ट इसकी कहानी बता दूंगा। पहुंचते पहुंचते आज ये मोर देन 10,000 करोड़ की हो चुकी है। सचिन बंसल ने ही अपना स्टेक बेचा था तो 10,000 करोड़ का था। अब तो मेरे ख्याल से वॉलमार्ट ने इसमें स्टेक ले लिया। अब ये लोग अगर यहां तक पहुंचे तो फ्लिपकार्ट की जो कैपिटल होगी वो दो तरह से होगी, शेयर्स भी होंगे, लोन्स भी होंगे। अब अगर मान लो शेयर्स हैं 1000 करोड़ के और लोन्स भी हैं 2000 करोड़ के, तो क्या बंसल्स जो जॉब कर रहे थे, जिनकी जेब में 2 लाख रुपए थे, अगर वो पार्टनरशिप में होते तो क्या इतना बड़ा स्टेप लेते या इनके पास कोई पैसा देने आता? इस कैपिटल में प्राइवेट इक्विटी वर्ड पढ़वाऊंगा जब मैं स्टार्टअप आपको टॉपिक कराऊंगा। तो इसको स्टार्टअप बोला गया। न्यू आइडिया से जब फ्लिपकार्ट आई तो उसको हमने क्या ट्रीट किया, स्टार्टअप ट्रीट किया। और government of India tax concession देती है आपको, फैक्ट्री के लिए लैंड लोकेशन कम रेट पर देगी, लोन कम रेट पर मिलेगा, हेल्प करेगी। अब अगर ये लोगों के पास ब्रेन था, माइंड था, आइडिया था, बट इनके पास रिस्क टेकिंग कैपेसिटी नहीं थी, तो इन्होंने शुरू में ही कंपनी बना ली कि भाई हम कंपनी बना लेते हैं और ताकि हमें लोन मिलेंगे तो हमारा घर तो नहीं बिकेगा, हमें घर की एसेट्स तो नहीं, सोना चांदी तो नहीं बेचना पड़ेगा। तो उन्होंने अपने आइडिया को स्ट्रेस फ्री होके काम किया। अब अगर इनके माइंड में ये प्रेशर होता कि नहीं यार लोन नहीं लेते, नुकसान हो गया तो भाई पापा मारेंगे, पिताजी की ज़मीन बेच दी, घर बेच दिया, सारे रिश्तेदार मजाक उड़ाएंगे, ये कभी रिस्क ना ले पाते। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कहती है तुम्हारे पास दिमाग है, आइडिया है, टैलेंट है ना, आओ, क्योंकि नई इन्वेंशंस चाहिए, नए आइडियाज़ चाहिए, और ये गवर्नमेंट नहीं कर सकती, ये लोगों ने करना है। तो गवर्नमेंट ने लोगों को प्लेटफॉर्म देना है कि आपके पास आइडिया है, आप आओ, हम आपको ज़मीन भी देते हैं, टैक्स कंसेशंस भी देते हैं, कम रेट पर लोन भी दिलवाते हैं, आप बिजनेस करो, और आप आपको रिलैक्सेशन देते हैं हम कई लॉ से। तो जब आप कंपनी लॉ में पढ़ोगे तो स्टार्टअप्स को बहुत सारे रिलैक्सेशंस मिली होती हैं कि आप बिजनेस सेट करो, हम आपको देते हैं। गवर्नमेंट को क्या लालच है कि कल को जब ये बड़े हो जाएंगे तो एम्प्लॉयमेंट जनरेट करेंगे, बड़ा टैक्स मुझे मिलेगा, लोगों की नीड पूरी होगी। तो गवर्नमेंट का मतलब क्या है? कंट्री को चलाना, लोगों को फैसिलिटीज देना। तो गवर्नमेंट सारे काम तो नहीं खुद कर सकती ना, वो किसके थ्रू कर रही है? बिजनेसमैन के थ्रू कर रही है, कॉर्पोरेट्स के थ्रू कर रही है, जिसको कई लोग ये कहते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने प्राइवेटाइजेशन कर दिया, कॉर्पोरेटाइजेशन कर दिया। अरे भाई इसके बिना कोई कंट्री ही नहीं चल सकती। आप कब तक पुराने ढर्रे पे चलते रहोगे सरकारी सिस्टम पे? ये कब नहीं चल सकता। आपको प्राइवेट सेक्टर को देना ही पड़ेगा। जब तक आप प्राइवेट सेक्टर को नहीं दोगे तब तक कोई कंट्री ग्रो नहीं हो सकती। आप बेकार के धरने, बेकार के एजिटेशन कर रहे हो और गवर्नमेंट्स को गाली देते हो। Privatisation is a very essential tool. आपको न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी पे नेक्स्ट क्लास दूंगा मैं आपको 1991 की। रियल मीनिंग आप अब समझोगे कि एक्चुअल में न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी थी क्या और आपने समझी क्या थी इलेवन ट्वेल्थ में जो पढ़ी थी आपने। एक्चुअल में उस टाइम तो मैं स्टॉक मार्केट में बिजनेस कर रहा था। मैंने आपको कल की क्लास में भी इंट्रोडक्शन दिया था। मैंने 1989 में ट्वेल्थ की थी और मैंने ट्वेल्थ के रिजल्ट आते ही अगस्त 1989 में मैंने स्टॉक मार्केट में जॉब ज्वाइन कर ली थी दिल्ली कमला नगर में एक ब्रोकर के यहाँ, और मैंने उसी से अपनी अर्निंग से बीकॉम में एडमिशन लिया। उसी से मैंने उसके बाद फिर सीएस की। और मेरे को सीएस करने का आइडिया ही कहाँ से आया कि जब मुझे स्टॉक मार्केट में गया तो कंपनियां क्या होती हैं, शेयर्स क्या होते हैं, उनके बारे में पता चला। तो मुझे सीएस करने से पहले ये चीज़ें पता चल गई थी कि शेयर्स क्या होते हैं, कंपनियां क्या होती हैं। तो मेरा इंटरेस्ट आया कि नहीं यार मुझे ये सीएस करनी है।
मैं वहाँ पर सीएस में घुस गया उसके बाद और स्टॉक मार्केट का बिजनेस अपना साथ साथ करता रहा। तो मैंने कई उस टाइम पर जब न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी आई थी तो मुझे दो साल स्टॉक मार्केट में आए हुए हो चुके थे और मैं अपना side business as a sub broker start कर चुका था। तो आपको रियल एग्जांपल के साथ जब समझाऊँगा ना तो आपको समझ आएगा कि क्या न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी थी और हमने अभी तक क्या समझा था। मैं आपको पक्का कह रहा हूँ आपको एक डिफरेंट चीज़ नजर आएगी आपको। तो यहाँ पर अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जिम्मेवारी है कि कंट्री को बेटर फैसिलिटी दे, बेटर प्रोडक्ट दे। अब फ्लिपकार्ट जब शुरू हुआ तो उन्होंने बुक के आइडिया से शुरू किया, अब उनको कैपिटल सपोर्ट मिला तभी तो आज इतने बड़े हर प्रोडक्ट का उन्होंने प्लेटफॉर्म दे दिया, पैसा दे दिया। अब उनके माइंड में टेंशन नहीं थी कि यार कल को लॉस हो गया तो घर से लाके देना है। उनको टेंशन क्या थी, यार हमारा रिस्क कितना है, मैक्सिमम टू लाख का, कोई बात नहीं रिस्क लेते हैं। आज उस रिस्क लेने से फायदा क्या हुआ, लाखों लोगों को रोजगार मिला, लाखों लोगों के प्रोडक्ट वहाँ से बिक रहे हैं, लाखों डिलीवरी मैन्स को जॉब मिली, बैंकों को इंटरेस्ट मिल रहा है, अब शेयर होल्डर की कमाई हो रही है। ये सारे फायदे हैं इन चीजों के जो अदरवाइज नहीं मिलने थे, तो वो नहीं मिल सकते थे उनको। तो एक रिस्क फ्री लेवल से बिजनेस बढ़ा जा सकता है। आपने सीसीडी सुना, हालाँकि उनके फाउंडर ने सुसाइड कर ली, बड़ा सैड था। सीसीडी भी इस तरह से कंसेप्ट, कभी आपने कॉफ़ी शॉप ऐसे सुनी थी इंडिया में, देखी थी? बहुत सारे स्टार्टअप्स ऐसे हैं जो आज बहुत बड़े लेवल पे पहुँचे हैं। आपको कई ऐसे स्टार्टअप्स मिलेंगे जो यूनिक आइडिया से लोगों ने किया है और गवर्नमेंट उनको सपोर्ट देती है। तो कोई बिजनेसमैन शुरू में सोल प्रोपाइटर या पार्टनरशिप बना लेता है या वो बाद में उसको कन्वर्ट कर लेता है। मैं आपको एक वो दिखाता हूँ, चलो अभी हम इस पर आते हैं नेक्स्ट क्लास में, फिर आपको कुछ रियल एग्जांपल्स और दूँगा आपको मैं। तो आज हमने दो चीज़ों को पढ़ा है, sole proprietor, partnership, HUF company का बिजनेस है, थोड़ा सा इसके बारे में पढ़ा। नेक्स्ट क्लास में कॉर्पोरेट सोसाइटी ट्रस्ट के ऊपर लूंगा, बच्चों को इसमें बहुत कंफ्यूजन रहता है कि सर ये क्या है, इनको पढ़ेंगे। फिर कंपनी पे ऑब्वियसली हमें आना ही है और कंपनी लॉ में भी चल रहा है, तो मैं जब कंपनी लॉ चलाऊँगा तो सेटिंग अप में भी साथ साथ कंपनी लॉ वाले चैप्टर चलाऊँगा <coughs> तो आपको इजीली समझ आ जाए, क्योंकि कंपनी लॉ में what is private company, public company नहीं दे रखा, वो सब दिया हुआ है हमें सेटिंग अप में, तो हमें दोनों को मिक्स कंबाइंड मिलाकर पढ़ना पड़ेगा। तो मेरी स्ट्रेटेजी यही रहेगी कि रिलेटेड टॉपिक वहाँ से चलें ताकि आपका बेस बनता चला जाए। और जो भी आप पढ़ रहे हो अभी तो ये स्टार्ट है, आगे इनके सारे नोट्स बनेंगे प्रॉपर, इनकी आपका हैंड रिटन नोट्स आप खुद नोट करोगे स्लाइड्स में से, जैसे मैंने लास्ट क्लास में भी आपको दिखाई थी।
जैसे ये प्राइवेट कंपनी, पब्लिक कंपनी, इन क्या होती हैं, इनके विद सेक्शन, प्रोविजन, रूल्स, हर चीज के साथ हमने मिला के करना है। सेक्शन 28, तो तीन चीजें आ गई इसकी। प्राइवेट कंपनी, इस तरह से हम नोट्स बनाएंगे। ये देख रहे हो आप, ये नोट्स हैं प्राइवेट कंपनी के, सिर्फ प्राइवेट कंपनी के। अब आप देखो, आपने ईटी में शायद इतना पढ़ा भी नहीं होगा ना इतना लिखा होगा। <coughs> ये आप पूरे नोट्स बनाओगे, सेल्फ नोट्स बनेंगे अपनी लैंग्वेज में, क्योंकि अभी तक आप टिक मार्क वाला काम करके आए हो, आपकी राइटिंग स्किल्स की हैबिट बहुत बिगड़ चुकी है। और यहाँ पर ओपन चैलेंज है, कंपनी लॉ का तो तीन घंटे में पेपर ही पूरा नहीं होता, सेटिंग अप का पेपर ही पूरा नहीं होता, और सारा क्वेश्चन केस स्टडी बेस्ड होते हैं। तो आप कहीं भी ऐसे जगह पे मत फंस जाना जहां पर सिर्फ आपको सिर्फ रीडिंग रीडिंग कराई जा रही है। जब तक आपकी कंसेप्ट क्लैरिटी और जब तक आपके सेल्फ नोट्स नहीं बनेंगे तब तक आपकी राइटिंग स्किल्स नहीं बढ़ेंगी। बच्चा मारी यही खाता है कि सर हम पढ़ें कैसे, हम लिखें कैसे, पढ़ तो लिया या तो कर लिया, उसको प्रेजेंट कैसे करें। तो ये हमारा तरीका रहेगा। टाइप्स ऑफ कंपनी कैसे हैं, की नोट्स बनेंगे आपके होमवर्क में रहेगा, साथ में कुछ आप खुद बनाओगे, कुछ मैं यहाँ स्लाइड्स में बनवाऊंगा, ताकि आपको एग्जाम में क्लियर हो जाए। वन पर्सन कंपनी के ऊपर ही आप देखो कितना मैटर मिलेगा। ये एग्जाम्पल्स हैं सारे। डॉर्मेंट कंपनी विद सेक्शन। तो इस तरह से आपके सेल्फ नोट्स बनते चले जाएंगे, याद होना शुरू हो जाएगा। अभी देखो होल्डिंग सब्सिडी के कितने एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं मैंने। होल्डिंग सब्सिडी पे अपने आप पूरी दो दो क्लास लग जाती हैं। ये ये वोटिंग पावर क्या होती है, इन चीज़ों के ऊपर क्लास लेंगे हम। तो ये बच्चों अभी तो आपका बस स्टार्ट है, बेस बना रहा हूँ, पढ़ने की आदत पड़े। अब आप भूल जाओ कि ईटी में क्या पढ़ा था, आपको बहुत लंबा एक रास्ता है जिसको इजी वे में कैसे पार किया जाए वो हमने करना है। ठीक है जी, इस तरह से हम पढ़ेंगे। बुक आपको मिलेगी, साथ में प्रैक्टिस होती रहेगी, डाउट सेशंस आते रहेंगे आपके, जैसे हमने क्लासेस में अनाउंस किया है। और डेप्थ स्टडी पे जाओ, शॉर्टकट्स में मत जाओ। क्लास में ठीक है एक माहौल होना चाहिए, बट सिर्फ हंसी मजाक एंटरटेनमेंट से ये पढ़ाई पूरी नहीं होने वाली। एक सीरियसली आपको ये एक्सपर्ट पढ़ाई पढ़ रहे हो आप, कोई ये मजाक नहीं है, शॉर्टकट नहीं है, आपको ईच एंड एवरी एस्पेक्ट को पढ़ना है। तो अगर आप हमारी क्लासेस में जुड़ते हो तो हमारा पर्पज़ यही रहेगा, इन डेप्थ पढ़ाई, mind management, study management, time management, बाकी की फालतूबाजी नहीं। सीरियसली हमें पढ़ना है क्योंकि अगले तीन साल अब करियर के हैं। ये एज आपकी अब करियर बिल्डिंग स्टेज है। आपने अभी इस एज में क्या होता है, दो तरह के प्रेशर होते हैं। एक आपका अपने आप पे प्रेशर है कि मुझे कुछ करना है, दूसरा पेरेंट्स का प्रेशर है कि अब ये सपूत कुछ करेगा जिसको हमने पाला पोसा और बड़ा किया।
चाहे वो लड़का है चाहे लड़की है, आजकल नॉन वर्किंग के बिना, नॉन वर्किंग की कोई लाइफ नहीं है, वर्किंग होना बहुत ज़रूरी है। तो इस प्रेशर को ईज आउट करने के लिए आपको ये डिग्री बहुत हेल्प कर सकती है। आप अपनी एक डिग्निटी, एक लेवल बना सकते हो, एक अच्छे लेवल्स पे जा सकते हो, अनलिमिटेड इनकम पे जा सकते हो, बट उसके लिए सेक्रीफाइसेस चाहिए। इसको कॉलेज की क्लास और कॉलेज का स्कूल मत मान के चलना। आप सोचो यूट्यूब पे फ्री क्लासेस मिल जाएंगी, हम पढ़ लेंगे, पास हो जाएंगे, भूल जाओ आप। ऐसे नहीं हो सकता, नॉट पॉसिबल। जो आपको फ्री में पढ़ा रहा है वो क्या आपको देगा, कैसे आप पढ़ोगे? या आपको शॉर्टकट्स पे लाइव क्लासेस मिल रही हैं, वो सिर्फ हंसी मजाक और कमेंट बाजी चल रही है, उसमें कुछ नहीं हो रहा। आपको सीरियसली पढ़ना है तो क्लास की डेप्थ लेनी पड़ेगी, डेप्थ में जाना पड़ेगा, डिस्ट्रैक्शंस नहीं होनी चाहिए, तब आप फोकस कर पाओगे। ऐसे यूट्यूब पे लर्निंग नहीं होती। ये सिर्फ हम आपको तीन चार ट्रायल क्लासेस दे रहे हैं ताकि आपको हमारा टीचिंग स्टाइल पता चल जाए। हमारा फोकस पढ़ाई और आपके टाइम और सेल्फ मैनेजमेंट पर है कि अगले तीन साल आप एक ऐसे परफेक्ट प्रोफेशनल बनो कि पिछले लाइफ के सारे किए हुए पिछले सालों के पाप धुल जाएं आपके। बट उसके लिए आपको एक सीरियस स्टडीज़ की ज़रूरत है। कॉलेज की क्लास नहीं हो सकती, कॉलेज वाला माहौल नहीं होगा, ये प्रोफेशनल कोर्स है, ये एकेडमिक कोर्स नहीं है। तो बच्चों बड़ा सीरियसली लेना, सस्ती फीसों सस्ती जगहों के चक्कर में मत फंस जाना, अपने करियर को स्टेक पे मत लगाना। जो भी आपको करना है डिसीजन आपका है। धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे, आप तीन चार क्लास देखो, आपको और पता चलेगा कि हम किस तरह से पढ़ने वाले हैं। किताब खुलेगी बाद में, पहले आपको कंसेप्ट क्लियर होगी, ये मैं चैलेंज कर रहा हूँ। जब आप किताब पढ़ोगे तो आपको क्लियर होना शुरू हो जाएगा कि सर ने जो बताया था। तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा एग्जाम्पल, और जो मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ या पढ़ा रहा हूँ वो मैं पढ़ के नहीं पढ़ा रहा, मैंने लाइफ में, रियल लाइफ में वो किए हैं। मैं ऐसे कई लोग हैं कि जैसे मैं हूँ तो मैंने पहले काम किया है, तो कोई भी चीज़ पढ़ा रहा हूँ तो मैंने उससे रिलेटेड काम किया हुआ है। मैं कोई भी ऐसा बुक रीडिंग या बुक से पढ़कर आपको नहीं पढ़ा रहा। हर बंदे को पढ़ाने वाले को अगर प्रैक्टिकल एक्सपोजर है तो वही बेटर आपको गाइडेंस दे सकता है। बाकी स्टार्ट करो आप, wish you all the best. Next class में फिर मिलेंगे। Take care, bye bye.